मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू अब लगभग स्वस्थ हो गए हैं। उन्हें जल्द ही एम्स से डिस्चार्ज किया जा सकता है। छुट्टी से पहले एम्स के विशेष टीम मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के रूटीन मेडिकल टेस्ट फिर से करेगी। पेट का कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी यानी सीटी स्कैन टेस्ट सबसे जरूरी है, जिसकी नॉर्मल रिपोर्ट के उपरांत मुख्यमंत्री को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के प्रधान मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने मुख्यमंत्री के स्वस्थ होने की जानकारी दी है और उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जल्द दिवाली पर्व से पहले प्रदेश में हो सकते हैं।
देखिए, अभी तो पहले चरण में मैं इतना कह सकता हूं कि मुख्यमंत्री जी एक दो दिन में हिमाचल वापसी कर रहे हैं और उनको अपने सरकार को जो ज़रूरी फैसले हैं, बड़े फैसले हैं, उनको आगे बढ़ाना है और प्रदेश के लोगों के बीच आना है और अपने स्वास्थ्य को लेके उनके जो डॉक्टर्स हैं उनको क्या एडवाइस करते हैं और कितने दिन का आराम उनको जो है वो सुझाते हैं, वो एडवाइस करते हैं, वो इम्पोर्टेंट होगा। उसके बाद ही अगले फैसले हो सकेंगे कि वो प्रचार में जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे। ये इस बात पर निर्भर करता है कि डॉक्टर्स जब डिस्चार्ज होंगे वो कितने दिन का और, और किस तरह का अगला उनका शेड्यूल होगा, कितने लोगों से वो मिल पाएंगे कम से कम, या अगले दस पंद्रह दिन उनको और आराम की वो सलाह देते हैं। ये हम सबको इस बात के लिए एक दो दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा।